बहुत सारे रेपिस्ट ऐसे हैं जिनके साथ बचपन में खुद बहुत ज्यादतियां हुई हैं। वो अपनी शहवत को पूरा करेगा उस टारगेट के ऊपर जिसके ऊपर वो अपनी पावर एग्जर्ट कर सकता है, चाहे वो कोई बच्चा हो, चाहे वो कोई बच्ची हो। आपने साबुन बेचना हो, आपने ट्रैक्टर बेचना हो, आपने गाड़ी बेचना हो, आप औरत को जरूर यूज करते हैं। क्यों करते हैं? आपकी पूरी की पूरी multi trillion dollar pornography industry जो है वो भी इन्हीं बुनियादों के ऊपर खड़ी हुई है, क्योंकि आपको पता है कि सेक्स सेल्स। सो रिसेंटली वज़ीर आज़म pakistan imran khan साहब ने एक टीवी के ऊपर कॉल इन शो किया जिसमें लोगों ने उनसे सवाल पूछे। एक सवाल जो कि rape विक्टिम से रिलेटेड था, उसके जवाब में imran khan साहब ने कुछ कहा जिसकी वजह से इतनी ज़्यादा कंट्रोवर्सी क्रिएट हुई कि जिसका कोई हद व हिसाब नहीं है। तो आइए सबसे पहले हम वो उनके कुछ रिमार्क्स देख लेते हैं और उसके बाद उस पर कमेंट्री करते हैं। This is a very important video.
आप जिस माशरे के अंदर भी अगर आप फहाशी बढ़ाते जाएं तो वो कोई तो उसका असर होगा ना। हमारे दीन में क्यों मना किया हुआ है? ये सारा जो पर्दे का कॉन्सेप्ट है ये क्या है कि टेम्पटेशन ना हो माशरे में।
Okay, so इस वक्त तक तो वीडियो में imran khan साहब ने यही बात की है कि हमारे दीन में पर्दे का हुक्म है, माशरे में टेम्पटेशन क्रिएट होती है। So there is nothing actually wrong in what he said right now. Let's continue and see what he has to say further ahead.
मैं जब 18 साल का पहली दफ़ा बरतानिया गया तो वो माशरा ऐसा नहीं था जो बन गया बाद में। वहाँ शुरू हो रहा था sex drugs and rock and roll, और हमने अपनी आंखों के सामने देखा कि जैसे जैसे वहाँ फहाशी बढ़ती गई, पहले अडल्ट्स ओनली फिल्म्स होती थी, फिर वो अडल्ट्स ओनली फिल्म का जो कॉन्ट्रैक्ट था वो आम फैलना शुरू हो गया, फिर वो मीडिया पे आना शुरू हो गया। तो हुआ उससे क्या, उसका डायरेक्ट इम्पैक्ट पड़ा उनकी फैमिली सिस्टम पे।
Okay, so ये जो बात की है खान साहब ने कि वो इंग्लैंड गए, वहाँ पे जो एनवायरनमेंट उस टाइम था उसके बाद काफ़ी चेंज हुआ। मैं खुद ये इसकी गवाही दे सकता हूँ क्योंकि मेरी एजुकेशन जो है वो इंग्लैंड से हुई, बैचलर्स मैंने वहाँ से किया, ऑस्ट्रेलिया से मैंने अपना मास्टर्स किया, एंड I know कि वहाँ की इन्वायरमेंट, वहाँ की सोसाइटी कैसी है। And because of this, as he said, sex, drugs and rock and roll, उसका उनके माशरे के ऊपर और फैमिली सिस्टम के ऊपर क्या असर हुआ है, this is undeniable. Okay, let's continue on and see कि इसके बाद जो है उन्होंने क्या बातें की हैं।
आ, बाहर से आती हैं, आप बाहर की फिल्में देखते हैं, आप बॉलीवुड या टीवी पे अब सब अवेलेबल है। और वो जो जिस तरह जिस तरह जो पहले हिंदुस्तान की फिल्में थी जो हमें याद है, और वो आहिस्ता आहिस्ता जो अब बन गई हैं, तो उससे होगा कोई तो इसका इम्पैक्ट होगा ना।
ओके, सो इस लास्ट पॉइंट में खान साहब ने ये मेंशन किया कि बेसिकली जो आपकी हॉलीवुड बॉलीवुड की फिल्म्स हैं उनका क्या इम्पैक्ट हो रहा है हमारे कल्चर के ऊपर। Okay, so let's look at what are the factors that make a rapist. एक इंसान जो है वो रेपिस्ट कैसे बनता है, उसके लिए सबसे पहली और सबसे जो बुनियादी वजह है वो है बच्चे की घर से तरबियत। मैं आपके सामने एक रिसर्च पेश करता हूं जिसका नाम है the cycle of abuse, When Victims Become Offenders, uh, published in July of 2016 by Mallory Plummer and Annie Cossins. इस रिसर्च में उन्होंने एक डायरेक्ट कोरिलेशन एस्टैब्लिश किया है between children who go through domestic abuse, specially जिसको चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज कहते हैं, and them becoming rapist when they grow up. इसका ये मतलब नहीं है कि हर बच्चा जो कि डोमेस्टिक अब्यूज से गुजरता है, सेक्सुअल अब्यूज से गुजरता है, वो बड़े होकर रेपिस्ट ही बनता है, ऐसा नहीं है। लेकिन बहुत सारे रेपिस्ट ऐसे हैं जिनके साथ बचपन में खुद बहुत ज्यादतियाँ हुई हैं। सो पहली वजह क्या है कि अगर हमारे घर में बच्चों को एक अच्छा एनवायरनमेंट दिया जाए जहाँ पे अब्बा जान अम्मी को मारते ना हो, अम्मी जो है बच्चों के ऊपर गुस्सा और मारपीट ना करती हो, तो वो एक खुशहाल घराना होगा जहाँ पे किसी किस्म की भी नेगेटिव सेंटिमेंट्स डेवलप नहीं होंगे। तो सबसे पहले अगर आपने माशरे में से वायलेंट क्राइम्स को एलिमिनेट करना है और इस किस्म के अब्यूज केसेस को एलिमिनेट करना है, तो it all starts with a happy home. दूसरा बहुत अहम सवाल जो हमें पूछना होगा वो ये होगा कि हमारे बच्चे, हमारे teenagers as they are going into adulthood, वो किस किस्म के कंटेंट से एक्सपोज्ड हैं। मीडिया, ड्रामा, फिल्म्स, पोर्नोग्राफी, जो एक्सट्रीम सेक्सुअल बिहेवियर वो देखते हैं, and the over glorification of sexual relations. University of Columbia की रिसर्च के मुताबिक there is a direct correlation between pornography and sexual abuse. इस रिपोर्ट में मेंशन्ड है कि according to a 2010 study that analyzed 304 scenes from a best selling pornography videos, almost 90% of the scenes contained physical aggression, while nearly 50% contained verbal aggression, primarily in the form of name calling. Targets of these displays of aggression were overwhelmingly women and either showed pleasure or neutrality in response to the aggression. यानी कि हम अपने बच्चों को, अपने टीनेजर्स को, अपने अडल्ट्स को कंडीशन कर रहे हैं कि अगर आप औरत पे तशद्दुद करते हो, औरत के ऊपर सेक्सुअल अग्रेशन करते हो, तो या तो वो उसको एंजॉय कर रही है या उसके बारे में न्यूट्रल है। Just think for a second, ये किस किस्म के सिग्नल्स जो हैं हम इन टीनेजर्स को और अडल्ट्स को भेज रहे हैं। और फिर आप ये कहते हैं कि इससे माशरे पे कोई बुरा असर नहीं पड़ता। How naive can a person possibly be? ये जो मैं रिसर्चेज आपको दिखा रहा हूं ये किसी मुफ्ती, अल्लामा, हजरत मौलाना साहब की नहीं है, ये वेल एस्टैब्लिश्ड एकेडमिक इंस्टीट्यूट्स की रिसर्च है, explaining the correlation between promiscuity, nudity, pornography and acts of sexual violence. Okay, so अब हम आज की तीसरी बात की तरफ आते हैं जो कि है विक्टिम ब्लेमिंग। देखिए, विक्टिम ब्लेमिंग जो टर्म है ना, ये बड़ी ही मिसलीडिंग टर्म है। I would say rather the term should be victim responsibility, because blaming the victim is never a good idea. Victim बेचारा खुद विक्टिम हुआ होता है, उसको ऊपर से ब्लेम करने से आपको क्या फायदा मिलेगा? तो आपको उसके साथ एम्पथाइज करना चाहिए about whatever the ordeal that the victim has gone through. लेकिन असल में हम बात करते हैं विक्टिम रिस्पॉन्सिबिलिटी की। विक्टिम ब्लेमिंग का असल मतलब यह है कि जो विक्टिम है ऑफ एनी क्राइम, वो पार्शली या कंप्लीटली रिस्पॉन्सिबल है उस क्राइम के उस पे होने का। और दुनिया भर में ऐसे कवानीन जो हैं इनको लॉज ऑफ प्रोवोकेशन कहा जाता है, या वो कवानीन जो कि किसी चीज़ को इंसाइट किया गया या किसी चीज़ को प्रोवोक किया गया। मिसाल के तौर पे एक शख्स जो है वो अगर अपनी वाइफ को चीट करते हुए पकड़ लेता है और वो उसका मर्डर कर देता है, तो ये मर्डर की कैटेगरी से थोड़ा सा कम कैटेगरी में आता है, जिसको हम मैन स्लॉटर कहते हैं। या फिर फॉर एग्जांपल किसी ने किसी को मर्डर कर दिया क्योंकि वो बहुत अब्यूसिव लैंग्वेज यूज कर रहा था या बहुत अग्रेसिव उसकी तरफ हो रहा था, तो ये भी मैन स्लॉटर की कैटेगरी में डालते हैं कि एक बंदा जब घर से निकला था तो मर्डर करने की नीयत से नहीं निकला था, but something happened that could provoke any reasonable man, और वो प्रोवोक हुआ। हालांकि जो उसने एक्ट किया वो गलत है, उसको मर्डर नहीं करना चाहिए था, उसको कानून अपने हाथ में नहीं लेना चाहिए था, लेकिन बहरहाल वो जो डिग्री ऑफ क्राइम है उसको थोड़ा सा लेस समझते हैं देन एक्चुअल मर्डर। इसी तरह से आप मिसाल लें कि अगर एक शख्स है जिसने अपना घर जो है उसका गेट भी खोला हुआ है, दरवाजे खोले हुए हैं, खिड़कियां खोली हुई हैं, और अगर उसके घर पर डाका डल जाता है तो इसके अंदर उस बंदे के ऊपर थोड़ी सी रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है कि आपको अपने घर की हिफाजत करनी चाहिए थी। Although nobody is going to blame him and criticise him and say I told you so, but rather they would say कि आपको रिस्पॉन्सिबली एक्ट करना चाहिए था। यही मामला किसी ऐसे ड्राइवर का हो सकता है जो कि ना सीट बेल्ट पहन रहा है, ना वो ट्रैफिक की स्पीड लिमिट को फॉलो कर रहा है, ना किसी और ट्रैफिक कवानीन को फॉलो कर रहा है, और कोई और गाड़ी वाला उसको अगर टक्कर मार देता है और उस बेचारे को बहुत लॉस होता है, तो उसको कोई ब्लेम तो नहीं करेगा कि you are the victim and now we going to blame you, but rather they would say you should have acted a bit responsibly by wearing the seat belt and following the speed limit. 2012 में इंडिया में एक वाकया हुआ जहां पे एक औरत जब घर आई, उसने देखा कि उसका हस्बैंड जो है उसकी बच्ची के साथ ज्यादती करने लगा है, तो उसने जाके अपने हस्बैंड को कत्ल कर दिया और वो औरत जो है वो कुछ ही अरसे के बाद आजाद कर दी गई, क्योंकि ये जो कत्ल था ये उस मर्डर की कैटेगरी पे नहीं आता था कि ये प्री मेडिटेटेड मर्डर था कि उसने सोचा था कि उसने अपने हस्बैंड को कत्ल करना है, rather it happened in the spur of the moment and it was deemed as manslaughter. अच्छा, rape के केस में ना मामला थोड़ा डिफरेंट है। डिफरेंट इसलिए है क्योंकि जब कोई इंसान rape कर रहा होता है तो वो सबसे ज्यादा इजी टारगेट के ऊपर अपनी शहवत को पूरा करता है या उसको अब्यूज का निशाना बनाता है। वो टारगेट कोई बच्चा या बच्ची या कोई भी ऐसा हो सकता है जो कि उसके लिए बहुत ज्यादा अप्रोचेबल हो और इजीली एक्सेसिबल हो। इसमें डेफिनेटली पावर डायनामिक्स भी आते हैं, but you can not eliminate sex from the equation. California State University की वेबसाइट पे एक आर्टिकल पब्लिश्ड है जो कि रैंडी थॉर्नहिल और क्रेग डी पामर का है, जो कि ओरिजिनली पब्लिश हुआ था न्यूयॉर्क अकेडमी ऑफ साइंसेज में, जिसका टाइटल है वाई मेन rape. इस आर्टिकल में अगर आप पॉइंट्स 35, 36, 37 को व्यू करें तो वहां पे वो मेंशन करते हैं कि if women today are to protect themselves from rape and men are to desist from it, people must be given advice that is based on knowledge. Insisting that rape is not about sex misinforms both men and women about the motivations behind rape. A dangerous error that not only hinders prevention efforts but may actually increase the incidence of rape. Point number 37 में वो मेंशन करते हैं कि young women also need a new kind of education. For example, in today's rape prevention handbooks, women are often told that sexual attractiveness does not influence rapists.
That is emphatically not true. एक और रिसर्च जिसका नाम है the effect of religious clothing on gaze behaviour and eye tracking experiment, ये मेंशन करती है the difference between how men's eye movement changed when they were looking at women जो कि completely covered थी in religious attire versus those who were not properly covered, और किस तरह से एक को ऑब्जेक्टिफाई किया जा रहा है और दूसरे को ऑब्जेक्टिफाई नहीं किया जा रहा। फर्दर एक रिसर्च है जिसका नाम है women's perceptions of sexual exploitability cues and their link to sexual attractiveness, जिसमें उन्होंने मेंशन किया कि वो खवातीन जो कि अपने आप को लोगों के सामने अवेलेबल दिखाना चाह रही होती हैं, जो कि एक पार्टनर की तलाश में होती हैं, वो किस किस्म की क्लोथिंग अटायर पहनती हैं, वो किस किस्म के रिवीलिंग कपड़े पहनती हैं in order to find a suitable partner. यानी कि औरतों के ड्रेस के साथ कुछ सेक्सुअल क्यूज जो हैं वो अटैच्ड होती हैं। Again let me state that these are academic research papers, ये किसी बंदे की जाती राय या किसी न्यूज एंकर का ओपिनियन नहीं है। This is based upon research. The journal of sex research के अंदर पब्लिश्ड एक और रिपोर्ट जो है जिसका नाम है disco clothing, female sexual motivation and relationship status, is she dressed to impress. उसके अंदर ये मेंशन करते हैं कि results showed that females are aware of the social signal function of their clothing and that they in some cases alter their clothing style to match their courtship motivation. In particular, sheer clothing, although rare in the study, positively correlated with the motivation for sex. Meaning के लिबास के जरिए सेक्सुअल क्यूज जो हैं वो दूसरे जेंडर को सेंड की जा रही होती हैं। अब ये इंटेंशनली हो रहा होता है या अनइंटेंशनली होता है, that is a different debate altogether, but definitely clothing का डायरेक्ट कोरिलेशन है सेक्सुअल क्यूज के साथ। एक 25 इयर्स की रिसर्च है जिसका नाम है dress and sex, a review of empirical research involving human participants and published in referred journals. उसके अंदर ये मेंशन करते हैं कि some women intentionally use dress to communicate sexual information, but inferences about women who wear sexy dress can be misinterpreted and are sometimes negative. Observers link wearing of sexy dress to violence, including sexual coercion, sexual harassment, sexual assault, and unwelcome groping, touching and grabbing. ये एक इंतहाई एक्सटेंसिव रिसर्च है जो कि 1990 से लेके 2025 तक कंडक्ट की गई over this huge span of time, trying to find out the relationship between dress and sexual information being transmitted. Finally, Science Direct की एक रिसर्च के मुताबिक जिसका टाइटल है reduced empathic responses for sexually objectified women and fMRI investigation, जिसमें उन्होंने बाकायदा ब्रेन स्कैन करके एमआरआई के जरिए लोगों के एक्सपीरियंसेस को नोट डाउन किया। वो इस रिपोर्ट में कहते हैं कि using a within subject fMRI design we found reduced empathic feelings for positive but not negative emotions towards sexually objectified women as compared to non objectified personalized women when witnessing the participation to a ball tossing game.
कहने का मकसद ये है कि जब भी कोई शख्स जो है वो एक औरत को ऑब्जेक्टिफिकेशन की नज़र से देख रहा होता है तो उसकी उसके साथ एम्पथी जो है वो रिड्यूस हो जाती है, यानी कि वो उसके बारे में केयर करना छोड़ देता है, उसको एक ऑब्जेक्ट समझ रहा होता है that can be used and abused. My dear brothers sisters, ये सारी रिसर्चेज आपको दिखाने का मकसद ये था कि जब भी माशरे के अंदर फहाशी बदकारी आम की जाती है तो उसका एक डायरेक्ट इम्पैक्ट होता है पूरे के पूरे माशरे के ऊपर। अब प्लीज़ मेरी बात गौर से समझें कि इसका ये मतलब नहीं है कि एक औरत जो है उसके साथ खुदा न खास्ता कोई ज़्यादती होती है तो इस औरत को हम कसूरवार ठहराएं। ये औरत यहाँ पे ना भी होती तो किसी बच्ची के साथ हो जाता, किसी बच्चे के साथ हो जाता, कुछ भी हो सकता था। The point I am trying to make is कि जब भी किसी माशरे के अंदर आप लोगों को सेक्सुअली फ्रस्ट्रेट कर देते हैं ना, आप उनको मीडिया के अंदर देखिए, अब हमारे यहाँ पे कोई आपने साबुन बेचना हो, आपने ट्रैक्टर बेचना हो, आपने गाड़ी बेचना हो, आप औरत को जरूर यूज करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि आपको पता है कि सेक्स सेल्स। आपकी पूरी की पूरी multi trillion dollar pornography industry जो है वो भी इन्हीं बुनियादों के ऊपर खड़ी हुई है। सो जब भी आप माशरे के अंदर फहाशी को और इस किस्म के कंटेंट को आम कर देते हैं तो आप माशरे के अंदर एक फ्रस्ट्रेशन का लेवल क्रिएट कर रहे हैं। अब ये ज़रूरी नहीं है कि बंदा जिससे फ्रस्ट्रेट हो रहा है उसी के ऊपर अपनी फ्रस्ट्रेशन निकालेगा, यानी जो कोई विजुअल्स वो देख रहा है किसी पॉर्न मूवी के अंदर या किसी नॉर्मल मूवी के अंदर भी जिसमें इस किस्म का कंटेंट है, तो वो जाके उसी एक्ट्रेस पे अपनी शहवत को पूरा करेगा। ज़रूरी नहीं है। वो अपनी शहवत को पूरा करेगा उस टारगेट के ऊपर जिसके ऊपर वो अपनी पावर एग्जर्ट कर सकता है, चाहे वो कोई बच्चा हो, चाहे वो कोई बच्ची हो, चाहे वो कोई लड़की हो, कोई भी फिर उसके शर से महफूज नहीं है। मुझे उन हजारों लोगों से मसला नहीं है जो कि ये कंटेंट देखने के बावजूद अपने आप को कंट्रोल कर लेते हैं। मुझे मसला उस एक से है जो हमारी बच्चियों या बच्चों के लिए एक दरिंदा सिफ्त आदमी साबित होता है। सो आखिर में समरी बयान करते हुए मैं आपको बताना चाहूँगा कि हम किस तरह से rape केसेस को रिड्यूस कर सकते हैं। सबसे पहले घर में बच्चों की अच्छी तरबियत का होना। नंबर टू ये कि उनको साफ सुथरा कंटेंट प्रोवाइड करना। पेमरा को, पीटीए को चाहिए कि वो पॉर्न को बैन करे और इस किस्म का जो भी फोश कंटेंट है उसको हमारे मुल्क को कौम से बैन किया जाए। नंबर थ्री, स्कूलों कॉलेजों में बच्चों की अच्छी एथिकल मॉरल वैल्यूज के ऊपर तरबियत करना, उनको बताना कि सही और गलत में तमीज़ क्या है, उनको एक अच्छा बाकिरदार इंसान बनाना। नंबर फोर, इस्लाम के बताए हुए अहकामात पर चलना, जहां पे मर्दों को और औरतों को हुक्म दिया गया कि lower your gaze and guard your modesty, अपनी नज़रों को नीचे रखना और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करना। और पांचवी बात यह कि हुकूमत को चाहिए कि वो सख्त से सख्त कवानीन बनाए रेपिस्ट के लिए, रेपिस्ट को डेथ पेनल्टी होना चाहिए। We will not have it any other way. जब इन तमाम चीज़ों को फॉलो किया जाएगा तब जाके हमारा माशरा जो है इंशाअल्लाह रहमान rape फ्री हो सकता है, sexual harassment, sexual assault free हो सकता है। I hope कि आज की इस बात से आपको फायदा हुआ होगा। Until next time, this is me Raja Zia ul Haq signing off. वस्सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।